और जब आप कहते हैं कि मैं होम मिनिस्टर बनूंगा तो सबको नानी याद दिला दूंगा, वो अच्छी बात है कि गंदी बात है?
मेरा सपना है, मेरा सपना है, मेरा सपना है। जो लोग जो है ना, अब आपने देखा नहीं, एक छोटे बच्चे को खड़ा करके कि टीचर ने कहा मारो इसको, मारो इसको, क्यों मारो कि ये मुसलमान है। दुनिया ने देखा है, दुनिया ने देखा है, क्या गलती उसकी है, उसको मारो, दूसरे इसका और जोर से मारो, और मारो इसको, और मारो। अगर ये देश में होगा, एक, एक हमारी सिक्योरिटी करने वाला पुलिस वाला इस ट्रेन के अंदर बंदूक लेता है और तीन मुसलमानों को मारता है, कहता है उसके, उसके बॉडी पर पैर रख के कहता है कि इस देश में रहना है तो योगी और मोदी कहना पड़ेगा, इनको सजा मिलना चाहिए। इसलिए होम मिनिस्टर बनने का सपना देखता हूं और कोई वजह नहीं है।
तो मतलब अगर आप होम मिनिस्टर नहीं बने तो देश में कानून व्यवस्था नहीं है कि सजा दिला सके, भरोसा नहीं है आपको?
कहाँ है, किधर है? अगर होती ना तो, अगर होती तो एक, एक, एक है यहाँ पर अपने आप चिल्लाए जा रहे हैं कि मैं मस्जिद में घुसकर मारूंगा, कुरान शरीफ नहीं पढ़ने दूंगा, उनको सजा होना चाहिए। और अगर मैं ये कह दूं या कोई मुसलमान कह दे तो पूरे देश में बवाल हो जाएगा, अंगार लग जाएगी। लेकिन ये अभी खुलेआम कह रहे हैं। जब मैं जाकर होम मिनिस्टर साहब से कहता हूं, सर ये देखिए कह रहा है कि हिंदू औरतों से कह रहे हैं कि तुम लिपस्टिक लगाना छोड़ दो, हाथों में तलवार उठाओ, ये क्या है, ये क्या, इन पे मुकदमे नहीं होना चाहिए, केस नहीं होना चाहिए? मेरी डिमांड है,
तो एफआईआर तो दर्ज हुई ना सर, और वारिस पठान ने भी तो उसके जवाब में क्या बोला आप बताइए।
जिसने भी बोला उसके खिलाफ यूएपीए लगाया जाए, चाहे मैं बोलूं या कोई भी शख्स किसी मजहब के खिलाफ, किसी धर्म के खिलाफ, किसी धर्म गुरु के खिलाफ बोलता है ना, तो कम से कम यूएपीए लगना चाहिए। मेरी डिमांड है। मैं आखिरी दम तक चिल्लाता रहूंगा, चिल्लाता रहूंगा, कोशिश करता रहूंगा, शायद कभी कामयाब हो जाऊं, लेकिन यूएपीए लगना चाहिए ऐसे लोगों पर जो धर्म के खिलाफ बोलते हैं, धर्म गुरुओं के खिलाफ बोलते हैं।
लेकिन एक बात बताइए, नितेश राणे कहते हैं कि मस्जिद में घुसकर मारेंगे, वारिस पठान कहते हैं कि दो टांगों पर आएंगे स्ट्रेचर पे भेज दूंगा, आप कहते हैं कि नानी याद दिला दूंगा, बत्तीसी दिखा दूंगा, तो,
एक्शन क्या रिएक्शन नहीं होता क्या मैडम जी?
तो कानून व्यवस्था नहीं है, फिर एक्शन का रिएक्शन ही करते रहते हैं।
एक्शन रिएक्शन है। जब, जब गुजरात में, जब गुजरात में वाकया हुआ था, ट्रेन जली थी, तो कहा था नरेंद्र मोदी साहब ने कि जो फसाद हो रहा है ये एक्शन के रिएक्शन है। जब mumbai के अंदर फसाद हुआ था 92-93 के अंदर, तो राधाबाई चाल में कहा गया था कि मुसलमानों ने राधाबाई चाल को बंद करके लोगों को जला दिया, लेकिन जब श्री कृष्णा की रिपोर्ट आई तो कहा नहीं, ये मुसलमानों को लेना देना नहीं, ये तो बिल्डर का है। तो ठाकरे साहब ने कहा था ये एक्शन का रिएक्शन है और पूरा मुंबई जला था। एक्शन का, सुनिए सुनिए, एक्शन का एक्शन एक्शन का रिएक्शन मैं नहीं कह रहा हूं, बड़े बड़े नेताओं ने यही कहा एक्शन का रिएक्शन, और दुनिया में यही होता है।
तो मतलब पिछली गलतियों से कुछ सीखे नहीं, एक्शन का रिएक्शन ही करते रहे, भीड़ तंत्र बना दें यहाँ पर।
अगर मैं आपको अभी यहाँ गाली दूं, मारूं, झाड़, तो आप मुझे छोड़ देंगे क्या? अगर आपकी ताकत है तो आप मुझे मारेंगे।
जी मैं तो गांधी जी की विचारधारा पे चलूंगी।
नो, एक्शन का रिएक्शन होता है। लोग, कुछ, कुछ लोग हाथ से कर लेते हैं, ताकत से करते हैं, कुछ जबान से कर लेते हैं।
तो आप जबान से डराएंगे और ताकत से भी डराएंगे।
एक्शन का रिएक्शन होता है। ठहरे हुए पानी में पत्थर मारोगे तो लहराएं टकरा के जाके दीवार से टकराएंगे मैडम।
एक्शन का रिएक्शन हमेशा होता है।
तो फिर पुलिस क्या करेगी, कोर्ट क्या करेगा?
पुलिस, पुलिस कुछ नहीं कर रही। पुलिस तो जो है ना, सरकार जो कहती है वही कर रही है, सरकार के कहने पे काम करती है, पुलिस सुनती नहीं, इंसाफ नहीं हो रहा है, इसलिए तो देश की हालत होते जा रहे हैं।
तो यानी जब आप होम मिनिस्टर बनेंगे और फिर जब किस किस को नानी याद दिलाएंगे, फिर आपके कहने पे चलेगी, फिर आपके हिसाब से करेगी।
जो लोग बदतमीजी करेंगे उनकी नानी याद आ जाएगी, उनको जेल जाना पड़ेगा। जो लोग धर्म के खिलाफ बोलेंगे उनको 5 साल जेल में रहना पड़ेगा, उन्हीं की नानी याद आ जाएगी और किसी की नहीं।
कोई नाम है, लिस्ट बनाई हुई है कोई?
नाम अभी आपने देखा नहीं, एक, एक, एक सा-, मैं नाम तो मुझे याद नहीं, साधु संत को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ बोल रहे हैं और हमारे मुख्यमंत्री उसके बगल में खड़े हुए कहते हैं कि इनके ये हम आपके साथ हैं, आपका कुछ नहीं होगा। ये कोई कानून है क्या? अगर आप किसी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं दुनिया में जितने लोग हैं एहतराम के काबिल, दुनिया में जितने लोग हैं एहतराम के काबिल, मैं सबको मानता हूं मगर मुस्तफ़ा के बाद। अगर, अगर ऐसे लोगों के खिलाफ कोई जबान दराजी करेगा तो उसको जेल नहीं जाना चाहिए।
चलिए, आपने उस घटना का जिक्र किया तो एक चीज मैं आपसे भी पूछना चाहती हूं कि आपके साथियों ने, आप लोगों ने उस घटना के बाद कैसे विरोध दर्ज कराया? एआईएमआईएम ने तो 600 किलोमीटर पूरा का पूरा सफर तय करा, पूरा जुलूस निकाला, पूरा विरोध दर्ज कराया।
क्या हुआ?
आप लोगों ने क्या किया?
हमने, हमने mumbai में पायधुनी के अंदर उनके खिलाफ एफआईआर करवाया, जाकर आप देख लीजिए। हमने हंगा, हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है सूरत बदलनी चाहिए। हमने किया, एफआईआर हुआ और कुछ लोग वहां से यहां तक आए और आगे चले गए। मैं उनको बुरा नहीं कह रहा हूं, कुछ नहीं कह रहा हूं, जो चाहो करो, लेकिन वही एफआईआर हमने बिना हंगामा किए हुए करा दिया। यहां पर एफआईआर हो गया और वो लोग आके चले गए, कुछ नहीं हुआ।